इस वीडियो में मैं आपको साइंस की एक मज़ेदार ऐप गूगल साइंस जर्नल दिखाना चाहता हूँ। साइंस जर्नल एंड्रॉयड और आईओएस डिवाइसेस में एक फ्री ऐप है। मैं इस ऐप को इंस्टॉल कर चुका हूँ। जब आप इस ऐप को खोलेंगे, आप साइन इन कर सकते हैं या बिना साइन इन किए भी इस ऐप को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्लस को दबा के आप एक नया एक्सपेरिमेंट शुरू कर सकते हैं। इस स्क्रीन में कैमरा के लेफ्ट में इस आइकॉन को दबाने से science journal app आपके स्मार्टफोन या टैबलेट में उपलब्ध सारे सेंसर्स को रीड करना शुरू कर देती है। जैसे मैं एक साधारण लेनोवो टैबलेट इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिसमें ज़्यादा सेंसर्स नहीं हैं। साधारण टैबलेट या स्मार्टफोन में अधिकतर तीन सेंसर ज़रूर होते हैं, लाइट सेंसर, साउंड सेंसर और एक्सेलरोमीटर, जिस सेंसर से फ़ोन को पता चलता है कि वो किस दिशा में मुड़ा हुआ है, जैसे लैंडस्केप या पोर्ट्रेट। कुछ सेंसर्स को देखते हैं। जैसे अभी मैं लाइट सेंसर में हूँ। फ़ोन में लाइट सेंसर स्क्रीन की ब्राइटनेस को कंट्रोल करता है। लाइट सेंसर नापता है कि सेंसर पर कितनी लाइट पड़ रही है, यानी लाइट की intensity क्या है। आप लाइट के सोर्स से जितना दूर जाएंगे, लाइट की intensity उतनी कम हो जाएगी। इस टैबलेट में सें-, लाइट सेंसर यहाँ पर है और अभी जो, अ, लाइट इस सेंसर पे पड़ रही है उसकी रीडिंग है 2K यानी 2000 और यूनिट है लक्स। तो इस पे 2000 लक्स लाइट पड़ रही है। अब अगर इस सेंसर के ऊपर मैं कोई ये कार्डबोर्ड ले जा रहा हूँ तो सडनली क्योंकि इस सेंसर पे लाइट नहीं पड़ रही है तो रीडिंग जो है वो अब अराउंड 50 लक्स जो है गिर गई है। इसी तरीके से एक और सेंसर है sound sensor. Sound sensor sound की intensity या लाउडनेस नापता है। जैसे जब मैं ज़ोर से बोलता हूँ तो सेंसर की रीडिंग ऊपर चली जाती है और अगर मैं चुप हो जाता हूँ तो सेंसर की रीडिंग एकदम नीचे आ जाती है। साउंड की intensity नापने का यूनिट है डेसिबल्स। एक और साउंड का सेंसर जो है वो साउंड की फ्रीक्वेंसी या pitch को नापता है। जैसे अगर मैं ये ऑनलाइन पियानो बजाता हूँ तो अगर मैं कोई सुर बजाता हूँ जिसकी फ्रीक्वेंसी कम है तो ये सेंसर फ्रीक्वेंसी नाप रहा है और फ्रीक्वेंसी का यूनिट है हर्ट्ज। फिर ये जो तीन सेंसर हैं एक्स, वाई और जेड, एक्स, वाई और जेड एक्सेलरोमीटर हैं जो फ़ोन में मोशन नापते हैं, या ठीक से कहा जाए तो वो एक्स, वाई और जेड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन नापते हैं। जैसे एक्स एक्सेलरोमीटर नापता है कि फ़ोन कितना लेफ्ट या राइट हिलाया जा रहा है, और वाई सेंसर नापता है कि फ़ोन कितना अप या डाउन हिलाया जा रहा है, और जेड सेंसर नापता है कि फ़ोन को कितना उठाया जा रहा है या नीचे किया जा रहा है। इसमें इंटरेस्टिंग आप नोट करोगे कि अभी मैं फ़ोन को हिला नहीं रहा हूँ बिल्कुल भी, पर जेड पर जो रीडिंग है ये रीडिंग 9.7 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर दिखा रहा है, जो कि ग्रेविटी को नाप रही है। ग्रेविटी की वैल्यू है 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। तो Google science journal app में आप साइंस के मज़ेदार experiments करके अपनी साइंस की समझ को और गहरा कर सकते हैं। जैसे हम अगर जाते हैं pitch के सेंसर पर और हम कोई एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, जैसे हम अलग-अलग सुरों की pitch नापना चाहते हैं कि वो कितने हर्ट्ज़ के हैं, तो हम ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये जब रेड बटन दबाऊंगा, ऐप जो है वो रिकॉर्ड करना शुरू कर देगी एक्सपेरिमेंट को। फिर मैं इसको रोक के यहाँ ये दिखा रहा था मुझे कि जो भी मैंने अभी सुर दबाया उसकी pitch कितनी है, और वो बता रहा है कि ऑन एन एवरेज मैंने गलती से एक गलत सुर दबा दिया था, तो ऑन एन एवरेज जो है वो 69 हर्ट्ज़ इसकी pitch थी। अब हम क्या कर सकते हैं कि हम एक और ऑब्जर्वेशन लेते हैं और उसके लिए हम फिर से ये रिकॉर्ड का बटन दबाते हैं और अब हम एक नया सुर ट्राई करते हैं।
इसको रोकते हैं। तो अब हमारे को अपनी दोनों ऑब्जर्वेशंस जो हैं वो नज़र आती हैं। जो पहला सुर था वो लो pitch था और वो ऑन एन एवरेज 69 हर्ट्ज पर था, और जो दूसरा सुर था वो हाई pitch का था और ऑन एन एवरेज वो 234 हर्ट्ज पर था। इसी तरीके से आप और experiments कर सकते हैं। जैसे मान लो आप साउंड पोल्यूशन नापना चाहते हैं तो आप साउंड सेंसर पे जाएं और जो भी आपकी पहली लोकेशन है, मान लो आप अपने स्कूल में कर रहे हो और जानना चाहते हो कि सबसे शोर मचाने वाली क्लास कौन सी है, तब आप इस ऐप को लेके जाएं और यहाँ पे ये रेड बटन दबा के पहली ऑब्जर्वेशन ले लें और वो क्लास पहली क्लास की होगी। फिर किसी दूसरे क्लासरूम में जाएं और फिर वहाँ पे रीडिंग ले लें और इस तरीके से आपके पास बहुत सारी रीडिंग आएंगी और आप ये मज़ेदार एक्सपेरिमेंट कर सकते हो कि आपके स्कूल में सबसे शोर मचाने वाली क्लास कौन सी है। इसी तरीके से आप और experiments कर सकते हो, चाहे वो light के अराउंड हो या एक्सेलरोमीटर के experiments हैं जो कि फिज़िक्स में काफ़ी कुछ आपको मोशन के बारे में सिखा सकते हैं कि पेंडुलम मोशन का graph कैसे होता है, इस तरीके से। और डिपेंडिंग ऑन कि आपके आपकी टैबलेट में कितने सेंसर्स हैं, आप उन सब की वैल्यू पढ़ सकते हो। तो जैसे इस टैबलेट में कॉम्पास सेंसर भी है, तो आपके उसमें जो भी सेंसर है आप उस सेंसर में जाके अगर इस आई बटन को दबाते हैं तो आपको उस सेंसर की पूरी जानकारी मिल जाएगी। आपको समझ में आएगा कि वो सेंसर एग्जैक्टली रीड क्या कर रहा है। उसके बाद आप सोच सकते हो कि आप क्या एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो। जैसे ये मैग्नेटिक मैग्नेटोमीटर है जो कि मैग्नेटिक फील्ड डिटेक्ट करता है, तो आप अलग-अलग धातु के ऑब्जेक्ट्स पे ले जाके उनकी मैग्नेटिक फील्ड डिटेक्ट कर सकते हो। आने वाले वीडियोस में हम science journal app use करके कुछ मज़ेदार experiments करेंगे और सीखेंगे कि थिंकिंग लाइक अ साइंटिस्ट या साइंटिफिक वे ऑफ इन्वेस्टिगेशन क्या होता है।